पुस्क में यूकरेन भाले ही खब्जे के दावे कर रहा है लेकिन रूस के सैनिकों ने बहां यूकरेन के सैनिकों को चारू और से घेर लिया हैं नए सिरे से आक्रमन किये जा रहे हैं और पतन की प्रमाणू प्लान से नेटो के 32 देशों में हड़काम है हम आपको एनिमेशन के जरिये दिखाते हैं पुतीन की एटमी जंग का सबसे पहले शिकार कौन-कौन हो सकता है कुछ रिपोर्ट के मताबिक पुतीन के रूस ने टैंकों के 32 देशों को एटमी जंग की आखरी धमकी दी है दावा किया जा रहा है कि यूकरियन के चक्कर में तीसरा विश्यूद होने जा रहा है जिसमें घातक परमाणू हत्यारों का जम कर इस्तेमाल होगा रिपोर्ट के मताबिक 72 मिनट तक परमाणू जंग हो सकती है जिसमें 5000 से जादा परमाणू बम इस्तेमाल हो सकते है अबिंदी ओिया इजा इसन है वोग जान वे ओिरो अवी ओिर्य कि उन्हाओें, से वह जिर आभादें का विर आप जारी एले, इसा है और विर आप जा एक बोग भीजा आ एंगा है जा आप उन्हाओें लोगिदा एंका आप आपी जा है पुतीन की परमानु जंग की तयारी का आप इसी से अंदाजा लगा सकते हैं कि रूस ने पहले चरण में परमानु जंग में सक्षम, किंजल और इसकंदर मिसाईलों से अभ्यास शुरू कर दिया है रूसी सेना दक्षणी सेनने जिले में परमानु जंग की तयारी कर चुकी है यही वजा है कि अब उस दावे की दहशत पूरी दुनिया पर छाने लगी है जिसमें दावा किया गया है कि तीसरे विश्विद्द की 72 मिनट की परमानु जंग बहुत भारी पढ़ने जा रही है जराइस एनिमेशन से एटमी जंग को समझने की कोशिश कीजिए रूस के लिए जासूसी करने वाले एक जर्मन सेने अधिकारी ने कहा है कि रूस की परमानु हमला करने की तैयारी पूरी हो चुकी है रूस के राष्ट्रपती ब्लादिमिर पुतिन कभी भी हाइपरसोनिक मिसाइलों से परमानु हमले का आदेश जारी कर सकते हैं आशंका जताई गई है कि अगर परमानु युद छिड़ा तो 72 मिनट के अंदर धर्दी पर 5000 परमानु विसफोर्ट होंगे और अकल पनी अबिनाश होगा नुकलियर वार, असिनेरियो, बुक के मताबिक इन धमाकों में 300 करोड से जादा लोगों की मौत हो जाएगी पुतीन का साफ कहना है यूक्रेन जंग अब रूस के वजूद से जुड़ चुकी है जिसके चलते अब रूस परमानु जंग करने को मजबूर हो जाएगा नाराश्चिवएट प्रिसूस्थिए व वस्तोचने इसंट्राल्ने एवरोपे पवशाएट बईवोग गतोफ इउविलीचिवएट चिस्लनस कालिचोन अब वारुज़न नहीं सिल पोलेंड के अंदर चल रहे हैं वो चीक-चीक कर गवाही दे रहे हैं कि अब अमेरिका ब्रिटेन जैसे 32 नेटो देश यूकरेन को बचाने के लिए रूस पर सीधा परमानु हमला कर सकते हैं यूकरेन के प्रधार मंतरी डेनिस शामिहाल ने तो यहां तक कह दिया है कि अगर यूकरेन रूस से जंग हारता है तो दुनिया तीसरे विश्युद में भस्म हो जाएगी पुतीन की आखरी जंग 32 मिनट 300 करोड मौत बाततर मिनट में धरती द्वन्स कैसे हो सकती है ये समझिये रूस की मिसाइल फायर होते ही 25 मिनट में नियू यूक मैप के अनुवान के मताबिक इससे पहले हमले में ही 16 लाख लोगों की मौत हो जाएगी और 30 लाख लोग घायल हो जाएंगे इसके बाद 25 से 50 मिनट में धरती पर परमाणू यूद शुरू हो जाएगा यूरोप पर रूस के हमले शुरू हो जाएंगे यूज और फ्रांस मिलकर रूस पर परमाणू हमले शुरू कर देंगे और चीन भी पलट बार करेगा रूसी गड़मंदन का देश नौथ कोरिया भी यूएस यूरोप पर हमले शुरू कर देगा 50 से लेकर 72 मिनट तक महा बिनाश होगा यानि इन 22 मिनटों में धरती पर 5000 परमाणू धमाकों का अनुमान जताया जा रहा है नूकलियर वार, असेनेरियो, बुक के मताबिक इन धमाकों में 300 करोड से जादा लोगों की मौत हो जाएगी नूकलियर वार, असेनेरियो किताब में अनुमान लगाया गया है कि 100 साल तक विनाश का चक्र चलता रहेगा हैरानी की बात तो ये है कि पिये मोदी जलेंस्की से मिलकर युद्ध को रुकवाने की कोशिश में लगे हैं लेकिन यूकरेन की एटमी साजिश ने पुतीन को भेंकर गुस्ता दिला दिया है अब देखना होगा याने वाले दिनों में रूस यूकरेन से कुर्सक परमानू उर्जा संयंत्र का बदला कैसे लेता है कर दो